और उसके बाद जब पीएम का काफिला आएगा तो उसके बाद उसको रास्ता दिया जाएगा।
जैसे एंबुलेंस आई है, मेरे सामने सब कुछ हो रहा था सर, हम लोग वहीं पर मौजूद थे, हम वहीं पर मौजूद थे सर।
नहीं ऐसा, मैं मेरे पास वीडियो है। आज हमने भी एंबुलेंस आज हमने भी एंबुलेंस के पास पूरा वीडियोग्राफी करवाई है।
सर ऐसे ऐसे तो एक वीडियो लेके आप बैठे हुए थे क्या एंबुलेंस में?
मैं बिल्कुल हमने वीडियोग्राफी कराई है।
एंबुलेंस के साथ ही थे, बैठे हुए थे?
एंबुलेंस काफिले से पहले आकर खड़ी हुई। ये देखिए, दो मिनट का एंबुलेंस है।
बचाने के लिए। आप तो सरे सरे जान मार रहे हो, मरेगा कि जिएगा? उधर दीप जला रहे हैं, किसी के घर की दीप बुता रहे हैं।
तो अयोध्या जाना हम तो पूरी रात बैठ सकते हैं, लेकिन पेशेंट को तो निकालें कम से कम।
बिल्कुल।
मोदी आजकल एंबुलेंस को हर चुनाव में रास्ता देते हैं। दरअसल यही रास्ता ही असल में उन्हें सत्ता तक पहुंचाता है। लेकिन यह रास्ता गलत है जिस पर एंबुलेंस आ जाती है, या फिर वो एंबुलेंस ही गलत है जो अपना रास्ता मांगने मोदी के काफिले में आ जाती है। कोई एक ही सच होगा। सबूतों के साथ खुलासा करते हुए आगे सब बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात और आप देख रहे हैं Forum four. अब गुजरात के चुनाव में एंबुलेंस की एंट्री हो गई है। मैं आपको इस एंबुलेंस की एंट्री पर तमाम खुलासे करने वाला हूं और दिखाने वाला हूं। जो लोग भी हमें सुन रहे हैं, धीरज बनाकर पूरा सुनने की कोशिश कीजिएगा। मैं कल से देख रहा हूं, जिधर भी ट्विटर पर, फेसबुक पर PM MODI के काफिले के बीच एंबुलेंस को रास्ता देने को लेकर तमाम पोस्ट दिखाई दे रही हैं, लेकिन इसकी हकीकत सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। मैं आपको हवा हवाई बातें करके अपनी ओपिनियन बनाने के लिए गलत तरीके से मजबूर नहीं करूंगा, बल्कि आपको सब कुछ सबूतों के आधार पर सच सच बता दूंगा। इस राजनीति में मीडिया की मिली भगत का भी एहसास कराऊंगा। बस दिल और दिमाग लगाकर थोड़ी देर मेरे साथ बने रहिए। जिस पीएम की रैली और काफिले में बिना इजाजत कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता, और अगर गलती से कोई टकरा भी जाए तो उसको मारकर भगा दिया जाएगा। लेकिन उसी में आपने पंजाब में देखा था ना कि जब किसानों ने पीएम का रास्ता रोक दिया और उसके लिए BJP ने सुरक्षा चूक को लेकर के संसद तक किस तरीके से भुनाया, और आज BJP आखिर एंबुलेंस की एंट्री को दिखा दिखाकर उसे निकालने का श्रेय देते हुए कई वीडियो वायरल कर रही है। ऐसा कैसे हो सकता है कि क्या ये सुरक्षा में चूक नहीं हो सकता? बिना प्लान के कैसे कोई गाड़ी बगल में आ जाती है और आती है तो उसके लिए वीडियो बनाकर जो दिखाने की कोशिश हो रही है तो वो आखिर क्यों हो रही है? PM MODI ने रास्ता दिया एंबुलेंस को, ये क्यों बार बार दिखाने की कोशिश हो रही है? क्या ये सच है? जी नहीं। हम वो वीडियो भी दिखाएंगे जहां एंबुलेंस पीएम के आने से पहले घंटों फंसी रहती है और पीएम क्या मीडिया तक भी नहीं रहती है। दस दस एंबुलेंस फंसे रहते हैं और रास्ता देने के लिए ड्राइवर और मरीज तड़प रहे होते हैं, गिड़गिड़ा रहे होते हैं। तो चलिए मुद्दे पर आते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के अहमदाबाद में गुजरात विधानसभा चुनाव को लेकर के एक मेगा रोड शो कर रहे थे। इस दौरान उनके काफिले को रोककर एक एंबुलेंस को आगे जाने दिया गया। एंकर Anjana Om Kashyap, जिनको आप जानते हैं, उन्होंने इसी को लेकर एक टीवी डिबेट के दौरान कांग्रेस नेता आलोक शर्मा से सवाल किया, जिस पर उन्होंने अपने फोन में एक वीडियो दिखाते हुए इसे नौटंकी करार दिया। टीवी डिबेट का वह वीडियो भी वायरल हो रहा है और अब उस पर लोग खूब मजे ले रहे हैं।
और यह खबर जनसत्ता ने भी छापा है। जनसत्ता ने लिखा है कि गुजरात इलेक्शन लाइव शो में पीएम नरेंद्र मोदी के काफिले और एंबुलेंस की बात कर रही थी एंकर, कांग्रेस नेता ने मोबाइल दिखा बताया नौटंकी। तो चलिए पूरा मामला क्या है इस पर हम खुद ही बता देते हैं। AAJ TAK न्यूज चैनल के एक शो के दौरान कांग्रेस नेता आलोक शर्मा ने कहा, काफिला आने से पहले ही एंबुलेंस आकर खड़ी हो गई थी, जिस पर एंकर ने कहा कि हम लोग वहां पर मौजूद थे, हम लोगों के सामने ही सब कुछ हुआ है। जिस पर कांग्रेस नेता अपने फोन में एक वीडियो दिखाते हुए दावा करने लगे कि आज हमने एंबुलेंस के साथ पास आज पूरी वीडियोग्राफी कराई है। एंकर इस बीच कांग्रेस नेता से सवाल करती हैं कि क्या आप लोग एंबुलेंस में बैठे हुए थे, जिसके जवाब में कांग्रेस नेता ने कहा मैंने वीडियोग्राफी कराई है, एंबुलेंस काफिला आने के चार मिनट पहले ही आ गई थी, दो मिनट की फोन रिकॉर्डिंग भी तो मेरे फोन में ही है, और उसके बाद काफिला आता है तो एंबुलेंस आगे बढ़ती है। ये गुजरात मॉडल है। और इसके बाद सबको दूध का दूध पानी का पानी पता लग गया। लोगों ने सोशल मीडिया पर एंकर Anjana Om Kashyap और मोदी को लेकर के खूब मजे लिए, BJP के प्रोपेगेंडा पर खूब किरकिरी हुई और ट्विटर पर यह दिन रात ट्रेंड हुआ। इस पर तमाम वीडियोज लोग शेयर करते हुए सवाल भी पूछ रहे हैं कि आखिर पीएम अपनी सभाओं के दौरान अगर एंबुलेंस को रास्ता देते हैं तो ये क्या है। इसमें Forum four की हमारी वो वीडियो भी है जिसमें PM MODI हाल ही में इस दिवाली में अयोध्या आए थे और लगभग दस से अधिक एंबुलेंस इस लंबे जाम में फंसे थे। रास्ता खुद रोका गया था, पुलिस प्रशासन जानबूझकर चुप्पी साधे हुआ था। मोदी दिवाली में पटाखे फोड़ते हुए जश्न मना रहे थे और रोड पर सायरन में एंबुलेंस केवल चिल्ला रहे थे। घंटों बाद मोदी के अयोध्या से रवानगी के बाद उनका रास्ता खोला गया। इस दौरान ये मीडिया जो एंबुलेंस को रास्ता देने का गुणगान कर रहा था, इनमें से तो दूर कोई मीडिया ही नहीं था और उस स्टोरी को केवल हमने कवर किया। देख लीजिए पहले कि किस तरह से मोदी जी एंबुलेंस को रास्ता देते हैं, उसका सच क्या है।
रास्ता छोड़ना नहीं चाहिए ना। आपका बड़ा हॉस्पिटल सेंटर किधर है? लखनऊ है, लखनऊ में ए जी पी जी आई है, के जी एम सी है, लोहिया है। क्यों आदमी वहां जाता है? इसीलिए जाता है ना, जान बचाने के लिए। आप तो सरे सरे जान मार रहे हो, मरेगा कि जिएगा? उधर दीप जला रहे हैं, किसी के घर की दीप बुता रहे हैं।
तो अयोध्या ही आना हम तो पूरी रात बैठ सकते हैं, लेकिन पेशेंट को तो निकालें कम से कम।
बिल्कुल।
हम एंबुलेंस को रास्ता देते हैं और यहाँ पीछे चार घंटे से रास्ता बंद किया गया है। करीबन दसों एंबुलेंस रास्ते में फंसे हुए हैं।
तो इस तरीके से बहुत समस्याएं हैं। कम से कम इन लोग को तो बाईपास पे क्या दिक्कत है भाई? मोदी जी आए, योगी जी आए, अपना हेलीकॉप्टर से आए हैं, रोड क्यों रोक के रखा गया है?
इस वीडियो को अगर आपको पूरा देखना है तो उसके लिए हम डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के वीडियो का लिंक भी दे दे रहे हैं, आप देख लीजिएगा, सारी हकीकत आपके सामने आ जाएगी। समझ रहे हैं ना किस तरह सियासत में अब एंबुलेंस की एंट्री हो गई है। टीवी पर मोदी के गुणगान के लिए स्क्रिप्ट तैयार होती है इसी तरह से, लेकिन असलियत तो सामने आ ही जाती है। आखिर में मीडिया से एक ही सवाल है कि क्या मीडिया इतनी चालाकी के साथ विपक्ष में सड़कों पर चल रहे भारत जोड़ो की यात्रा के दौरान एंबुलेंस को रास्ता देने की को भी दिखाती है? जी नहीं। और इसलिए RAHUL GANDHI मीडिया के खिलाफ भी आजकल हर जगह बोलते नजर आ रहे हैं। सवाल ये है कि आखिर क्या सियासत में जिस तरह से मीडिया और सरकार दोनों मिल चुके हैं, क्या इससे निकल करके तमाम ravish kumar आखिरी सच को पूरी तरह दिखा पाने में सफल होंगे? आप अपनी राय जरूर रखिएगा। नमस्कार।
खबरों में बने रहने के लिए Forum four को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।